Hello everyone, welcome back to another video from Goa इस वीडियो में हम आपको Goa के सबसे फेमस कैंडिलम और कैलंगूट बीच, मार्केट, कैफे और स्ट्रीट्स दिखाएंगे साथी साथ हम दिखाएंगे यहां का होम स्टे जहां पे हमने भी दो महीने का स्टे किया था और सारी डीटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा तो भाई हमारी रोड ट्रिप टू इंडिया का पहला स्टॉप था पूरे 2000 किलोमेटर की ड्राइफ के बाद और हम बोले तो मैं मेरी बीवी और हमेशा साथ रहने वाला चीका 9 to 5 ओफिस से बोरो के हमने डिसाइड किया कि हम वर्क फ्रॉम होम का कुछ फायदा उठाते हैं और एक्स्प्लोर करते हैं दी इंक्रेडिबल इंडिया तो सोना से ड्राइफ करके हमारा पहला स्टॉप है गोवा तो आज के दिन की शुरुवात हमने करी है कैंडलम बीच से इस साइड से अभी हम लोग आए थे और यह यहां की पार्किंग इस साइड पर पूरी मार्केट है अगर हम इस साइड से जाएंगे तो यह पूरी मार्केट है ऐसे ही शॉप से गयरा होती है और यह है बीच की साइड जहाँ पर हम अभी चल रहे हैं चलो जी मोटू ने अपना माइक बंद कर रखाया और बोल रहे है बूल गया ला मैं बूल गई थी है काफी अच्छा है यहां पर अभी थोड़ी देर पहले बहुत ज्यादा तेज बारिश हो रही थी और हम लोग को लग रहा था कि यार हम लोग आज भी बीच नहीं जा पाएंगे बट फाइनली बारिश बंद हो गई तो कम से कम बीच तो जा पाएंगे बहुत ज्यादा तेज हो रही थी यह है वेलकॉम कैंडलम इधर से ना एंट्री टीट्रीज की शॉक्स हैं यहां पर बहुत सारी टैटू गवा में टैटू बहुत सारे हैं कि झाल चाल में लोगने की शॉक्स जाएंगे बहुत तो जाएंगे बहुत सार्वच्स हमक्स पाहर हुत सार्वार्ण चाहर हुत में बाएंगे बाल बाएंगे क्या अफ़ संट खूब शो की गचन्स मेरा पीछा कर रहे है यह बहुत जादा थेज हावा चल रही है यह पर यह कंदिलिम वीच अच्छली बहुत अच्छा एरिया है थोड़ा क्रावटेड बहुत आइसलेट नहीं है बट इतना जादा क्रावड वी यह नहीं है हमने को हमें ऐसे भी बीचेस देखे हैं तो इसे भी बहुत जादा क्रावड़ेड तो आप यह एक अच्छा टाइम स्पेंड कर सकते हैं आप पानी में भी जा सकते हैं यहां पे चेंजिंग रूम है जितना हमने यहां पे अभी बोर्ट पे पड़ा है बट हम और पता करके आ तक कान फिमेशन भी दे देंगे उसके अलावा यहां पे शैक्स वगेरा इस वट तोड़े से कम है विकेंज हम आये हम मौन सून में हमें मौन सुन बहुत जादा पसंद है सुबहा से रही थी और वेदर इसी वज़े से बहुत लिए अमेजिंग और रखा है तो हम इस वत म एक्स्प्लार करते हैं कि यहां एक अच्छी इविनिंग कहां स्पेंट करें जा सकते हैं चलते हैं हम लोग टोमाइटोज तो हमने अमना लंच ट्रमाटोज में किया है कैफे यह बहुत ही अच्छा है यह का म्यूजिक भी बहुत ही अच्छा अगर आप बॉलिवुड फैन तो आप यहां जरूर आए यहां नाइन्टीज का बहुत ही अच्छा बॉलिवुड मैश्प होता है अगर हम फूड की बा करें तो आप कुछ खाना ट्राइ कर सकते हैं इंडियन फूड वह आपको शैद बेटर मिलेगा आज हमने तर्किष फ्लैटर ट्राइ किया था हम मिल्स पीट प्रेड वाला हम यह नहीं कहेंगे कि इट वस एक्सलेंट इट वस गुट इट वस फाइन बट यहां पर अगर अ अब आप उचे और अंदेरा हो जाए यह यह है कैलंगूट की पार्किंग और हम इदर की तरफ जा रहे हैं कैलंगूट बीच की तरफ मार्केट बहुत सारी है यहां पर कि काफी सारी शॉप्स हैं आपर शॉप्पिंग करने के लिए बड़ी आए कपड़े अपड़े बैग्स पदानी क्या क्या है सब कुछ ही मिल रहा है यहां पर बहुत सारी शॉप्स हैं कैलंगूट पीच के पास बहुत सस्ता अस्ता मिलता है यहां पर टी शिर्ट्स और यह सब यह है यहां का बीच कैलंगूट बीच यह है यह है यहां कि अप्ड gonna be हम लोग अभी पानी में भी गाया हमने बहुत जादा इंजॉय किया आपको देख रहा हुआ कि मैं आदा भीग भी चुकाओ कि काफी जादा लहरे आरी थी पास में और यहां पे बहुत सारे मैं पको दिखाता हूं यह कौन कौन से गफेज रहे हैं किया इसके पीछ रहे हैं यहां पे चाद पर इस हाई है और इस साइट पर भी सारे निटने भी आपको दिख रहे हैं कि टिप-सी सारे के ऊधिये बोसीनों के इसमें काहिठ से कहा है पक्रावड भी किसे क् flick बहुत जाधा है स्वें क्योंकि ही परस पेलों को था सो कि यह माधरीप में लख यहां तो बाक्षि लोग उसक्याओं कि रख है पर बहुत जाधा प्रहणा पावग यहां पर यह इंट्रेंस है जहां से हम लोग आये थे अभी भी क्राउड आई रहा है क्योंकि इस समय संसेट का टाइम है तो काफी अच्छा हो रहा है एट्मस्टेर यह भी बाल पूरे ओड़ोड़ के पूरे एकदम भूसा हो चुके है अब हम चल दी है वापस की तरह और हम आपको दिखाएंगे कि हम गोवा में कहां पर रह रहे हैं और यहां का क्या रेंट है यहां पर क्या फैसिलिटी है वर्क फ्रॉम हों के लिए कैसी जगह यह आपको करने में कोई प्रॉब्लम होगी या नहीं होगी पूरी डीटेल्स मैं आपको यह बता तू कि यहां से मुचिल से मुझी मुझता है टें मिनट वोकिंग डिस्टेंस पे है आपको पार्किंग अरिया मिल जाएगा यहां पहला पूरा पार्किंग अरिया हीं है तो काफी बढ़ा एरिया है तो आपको दिखकरते हम धूelle अर उसके बाद में आ जहां पर आप आप अपना खाना बना पाएं तो यहां पर एक चोटी सी स्टोव है कुछ नॉर्मल एकदम बेसिक से आपको एक्विपमेंट्स मिल जाते हैं बनाने के लिए बागे अगर कोई चीज की कमी होती है तो आप यहां के ओनर से भी बोल सकते हैं वो सब चीज अविल करवा देते हैं और से लेंडर अभी दो नहीं है बट हाँ जो आप लेते हैं तो से लेंडर भी आपको लगा के दे देते हैं साथ में आपका यह फ्रिज है यहां पर काफी समान आ जाता है मुझे लगता है कि एक बेसिक जितना होना चीए उतने उस इसाप से है यह फ्रिज बड़िया कोजी बेड्रॉम है मुझे तो हमारे लोग के एक अगलम सही लगा और हम लोग यहां पे अल्मोस्त एक-डिप मुएना-दोमूहिन से रह रहे हैं दो मुएनअ होगे न हमारे को यहां पर दो मुएने से रह रहे हैं तो हमारे को तो एक लिएक नम सही लہा कि यहां की बालकनी इस समय तो बहुत हम लोग समय अच्छली में मौनसून में आया है यहां पर गोवा में तो मौनसून में गुमना एक अलगी वाइब है बहुत ही ज्यादा ब्यूटिफुल होता है तो इस वए से यहां पर आप यह जो शेड देख रहे हैं आप लगा जाता यहां का बेस्ट पाट गोवा का तो यह है ही और यह जो एरिया यह अंदर वाली जो बालकनी है चाहिए वाली बालकनी ओ चाहिए वाली बालकनी यहां पर अच्छा है कपड़े अपड़े सुखाने के लिए उनकि आप इतने टाइम से रहोगे तो आपको थोड़ा बहुत अच्छी यह होता है क्योंकि हम भी अपनी बालकनी में यही इसी के लिए यूज़ करते हैं इसको कि यहां पर कपड़े अपड़े सुखा दिये तो बढ़िया रहता है यह पीछे वाली जो बालकनी है आगे वाली मैं आपको बाद में दिखाऊंगा बट पहले एसी लगा हुआ है most important यहां पर humidity बहुत ज़्यादा होती है तो आप किसी भी मन्त में आते हैं कोई भी मन्त में आगर आप गो आओ तो आपको एसी की ज़़ुरत तो पढ़ती ही पढ़ती है तो बड़ी है इस्प्लिट एसी है comfortable रहता है कोई दिक्कत नहीं होती है अलमारी दियो यह आपको जो की बहुत ज़्यादा important है बहुत ही जरूरी है बेसिक्स है लेकिन जरूरी भी उतना ही है अब मैं आपको यहां का washroom दिखाता हूँ कि washroom भी बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है अगर आप कहीं पर भी इ इस वे से आपको ना ऐसा बंद बंद सा नहीं लगेगा कि बहुत ज़्यादा छोटा है तो ऐसा बिल्कुल भी निया काफी बड़ा है अपना washbasin, pot और सब कुछ एकदम बढ़ी है neat and clean है एक और मैं आपको यहां का बैस पार्ट बताता हूँ कि यहां पर जितने भी टाइम विगारा एकदम साफ करके जाएगी तो यह काफी अच्छी चीज़ें कि अगर आप work from home करने के लिए भी अगर यहां पर आ रहे हैं या वैसे भी आ रहे हैं चार-पांस दिन के लिए अफते बर के लिए तो आपको ऐसा कुछ कुछ करने की ज़ुरत नहीं आपना जादा ज जॉए कर सकते हैं गो आए भाई थोड़ा घूमना ज्यादा जरूरी है आए अब मैं आपको दिखाता हूं कि यहां का बहुत ही ज्यादा अच्छा विव कि यह देखिए आप बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है यहां का जो विव है बहुत ही ज्यादा अच्छा है पूरा गीरी गीरी सुबहा उठके सबसे पहले आप बाहर आऊना तो एक्दम मज़ा आ जाती है और थोड़ा सा में नीचे की तरफ अगर आपको दिखाऊं तो यहां पर काफी अच्छा है काफी अच्छा है अब तो बारिश हो रही है इस वैसे पूरा जो है एरिया भीगा भीगा सा लग रहा है बट यहां पर जो है यह ऐसा ही कि आप अगर थोड़ा सा सुबह सुबह एक्सराइज दिगारा करना चाहते हों बड़ी खुली ताजी हवा में तो उसके तो ओवराल काफी अच्छा है बहुत कमफरडेबल है और अगर मैं आपको यहां का प्राइज बता हूं तो हम लोग ने बहुत रिसर्च करी थी गुवाने से पहले क्योंकि हम लोग इतनी लंबी जर्णी पर हैं यहां से लेकर अभी पता नहीं हमें साउथ विगयर हमें कहां तक जाना है हमें खुद भी नहीं पता इतना लंबात हमने मतला हमने प्लैन कर लिया है कि हम राम सेतु तक जाएंगे बड़ इग्जाक्ली कहां कहां रुकेंगे वो हमें भी नहीं पता है तो इस वएसे हमको चाहिए था कि कुछ बजट में हो अच्छा हो और बजट में हो तो यहां का जो प्राइज है वो है 25,000 रुपीस पर मन्त विच आ थिंग इस रीजनेबल क्योंकि अगर बाकी से कंपेर में को करो यहां पर जितने भी थे एरबीन बीज भी अगर आप चेक करोगे तो आपको बहुत एक्स्पेंसिव मिलेंगे मतलब अबफ 40, 35 अबफ 40 अबफ तो भरे पड़े हैं सारे बट इस रिंज में यहां पर एक लौता ही था अगर मैं आपको सच में बताऊ तो यहां की जो कैलंगूट और यह कैलंगूट का एकडम एंड है कैंडलम का एकडम स्टार्टिंग पॉइंट है तो यह बहुत ही जाधा अच्छी लोकेशन है कि बाहर जाते साथ आपको बहुत सारे कैफेज मिल जाएंगे और कुछ तो रेस्टरॉंज ऐसे हैं जो कि 24-7 खुले रहते है है जो कि बहुत ही जाधा अच्छा है और सारे के सारे कैफेज यहां पे काफी देर तक खुले रहते हैं पर यहां बहुत सारे ऑप्शन है आपको डिलिवरीज भी करानी हो सुईगी पे तो रात में 2-3-4 बे तक अराम से हो जाती है कोई भी दिक्कत नी होती तो उस सेंस मे भी लोकेशन यह बहुत अच्छी है और अगर घूमने भी जाना हो तो यहां से बीच जो है वो मुश्किल से मुझे लगता है जो कैंडिलम बीच है वो 2 किलोमेटर होगा यहां से और जो कैलंगूट बीच है जो कि यहां का सबसे बड़ा मैं बोल सकता हूँ एरिया जहां खूब सारी मार्केट और आसपास सब कुछ एकदम भरा हुआ जो हर कोई जब गोवा में आता है तो कैलंगूट जाता ही जाता है अगर मैं उस एरिया की बात करो तो यहां से मुश्किल से मुझे लगता है तीन साड़े तीन किलोमेटर है तो अगर आप लॉंग टम में भी तो यह काफी अच्छा है दूसरी चीज अगर आपको यहां पर डेली मतलब जैसे महीने के साब से नहीं रहना कि महीने का यहां पर 25,000 रुपीज अगर आपको डेली के साब से चाहिए तो वह भी आपको मिल जाएगा जिसका प्राइज ओवर 1200 रुपीज पर डे और इनके रीजनेवल हैं सब कुछ काफी अच्छा है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज की बात कर लेते हैं आप जो की है वाइफाई तो क्यूंकि वर्क फ्रॉम होम के लिए अगर आप यहां पर आ रहे हैं और आपको वाइफाई बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होत तो कोई सभी नेटवर्क हो कोई सभी जीओ एटल, वोड़ा फोन कोई सभी हो कोई भी नेटवर्क नेटवर्क नहीं चलता है यह पर तो जो भी है वह वाइफाई है जिस पर आप रिलाई कर सकते इवन एक काफे में आप जाओगे तो महां का भाइफाई ही लेना पड़े आपको अगर आप सोशल मीडिया में कुछ डालना चाहते हैं या एक्स वाइजी कुछ भी करना चाहते हैं तो फोन का तो यहां पर सीन खता है तो वाइफा इसलिए बहुत जादा इंपोर्टेंट होता है यहां पर वाइफा है 24-7 कभी का बार छोटे-मोटे ग्लेचेज होते रहते हैं बट ओवराल हमने आपे वर्क फ्रॉम होम किया हमारे को ऐसलिए प्रॉब्लम नहीं होई तो मुझे ऐसा लगता है कि वाइफा की कनेक्टिविट एकदम परफेक्ट है कोई दिक्कत नहीं है अप टू 50 Mbps की स्पीड यह तो यहां पर आपको पावर बैक अप भी है इनवर्टर लगा हुए तो आपको सच कोई दिक्कत नहीं होगी उस प्रасПथे तो आप हमारे को comment कर सकते हैं और हम आपको बिल्कुल help करेंगे इसके अलावा आप हमारे को Instagram पे भी DM कर सकते हैं और हम आपको महाँ पे भी message करके सब कुछ बता देंगे और इसके बाद हम जा रहे हैं एक नए destination पे तो हमारे चैनल को जरूर से जरूर like, share और subscribe कर लीजे क्योंकि हम आपको ऐसे ही informative वीडियो आगे देते रहेंगे और हमारी जर्नी देखिएगा आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगी क्योंकि हम को भी नहीं बता कि हम कहा जा रहे हैं लेकिन हम बस जा रहे हैं तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक जरूर करिएगा इस वीडियो को और comment डाउन जरूर बताइगा कि कैसी लगी है हम क्या progress कर सकते हैं अपनी वीडियो के लिए आपके पास अगर कोई suggestions है तो we'll appreciate it और जरूर से जरूर subscribe करिएगा notification bell भी press करिएगा ताकि आपको हमेशा हमारे चैनल की notifications आती रहें और मिलते हम आपसे अपनी अगली वीडियो में बाई बाई कर दो